Hello friends, good morning, welcome in JD IAS ACADEMY. JD IAS ACADEMY आप सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत वेलकम है। I hope you are doing well, आप बहुत अच्छे से रह रहे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि टुडे आज जो है द हिंदू का एडिटोरियल एनालिसिस नहीं आता है, तो द हिंदू में कोई विशेष नहीं आता है। और शाम के समय चूँकि हमारे पास समय की अभावग्रस्तता रहती है, इसलिए शाम के समय हम जो है आप लोगों को Polity पढ़ाने का मैंने डिसीजन लिया था कि Polity हम आपका जो है डेली एक एक दो दो आर्टिकल कवर कराते हुए एग्जाम तक आपका पूरा का पूरा Polity कवर कर देंगे। तो इसी क्रम में हमने Polity को शुरुआत किया था और Polity चूँकि बहुत इंपॉर्टेंस है, हर एग्जाम्स में आता है। और जो हम Polity पढ़ा रहे हैं वो T N Laxmikant plus N C E R T पढ़ा रहे हैं, पूरा एनालिसिस के दृष्टिकोण से लेकर के चल रहे हैं। और आप लोगों के पास किताब हो या ना हो तो कोई ज़रूरत नहीं है, हो तो अच्छी बात है, खोल सकते हैं, और नहीं हो तो भी कोई बात नहीं है, आप लोग देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप लोग जितना हो सके उतना लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि हम भी मोटिवेट होते रहें और आपको भी हर नॉलेज से रूबरू कराते रहें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हम पिछले लेक्चर्स में, यानी कि Polity के पिछले लेक्चर्स में आपको Article 2 तक हमने बाकायदा आपको एनालिसिस करते हुए, यानी 3 तक आपको बाकायदा एनालिसिस करते हुए आपको पूरा का पूरा बता दिया था कि क्या है क्या नहीं है, कैसे जो है चीज़ों को पूरे तरीके से आप ले सकते हो, कैसे नहीं ले सकते हो। तो आइए हम लोग अपने अपने टॉपिक पे चलते हैं। और यह चूँकि पूरा का पूरा ये Article 1 से 4 तक कवर हो, हो जाएगा तो आपका फर्स्ट पार्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा, फिर उस पर बेसिस्ट हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि अनुच्छेद 2 में क्या लिखा गया है, आइए हम लोग पढ़ते हैं। हालांकि मैंने इसको पढ़ा दिया था, लेकिन पुनः रिवाइज करते हुए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरी हैबिट है पढ़ाने की, टेक्नोलॉजी है कि मैं अगर कोई तथ्य या फैक्ट या कॉन्सेप्ट को रीड कराता हूं तो उसके पहले थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूं, ताकि चीज़ों को आपको समझने में बेहद आसानी हो। तो अनुच्छेद 2 में संसद को यह शक्ति दी गई है, जैसा कि आप यहाँ पर लिखा हुआ देख रहे होंगे। Article 2 में संसद को यह शक्ति दी गई है कि संसद विधि के द्वारा ऐसे निर्बंधनों, शर्तों या जो संसद को उचित लगे, संघ में नए राज्यों के प्रवेश या उसकी जो है स्थापना कर सकेगी।
कहने का सेंस ये है फ्रेंड्स कि इंडियन पार्लियामेंट को यह जो है पावर है, उसको यह पावर प्रोवाइड कराई गई है कि पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट को जो कुछ भी उचित लगता है, उचित लगने का मतलब ये है कि विधि द्वारा, निर्बंधन, निबंधन द्वारा, शर्त द्वारा या जिस भी प्रक्रिया के माध्यम से संसद को ऐसा लगता है कि संघ में अब नए राज्यों का प्रवेश कराना चाहिए, समय आ चुका है, आवश्यकता है किसी अन्य राज्य की स्थापना को लेकर के, तो वो कर सकती है। और इस रिलेशंस में, यानी कि इस रिलेशंस में, संदर्भ में उसको दो तरीके की पावर्स प्रोवाइड कराई गई है। पहली जो पावर है वो आ, आप लोग देख रहे होंगे कि नए राज्य को भारत के संघ में शामिल करें। जो भारत का संघ है वो जो है उसमें भारत क्या है, मैंने ये बताया था आर्टिकल फर्स्ट में ही आपको क्लियर किया था कि भारत राज्यों का संघ है, ये भी बताया था। मेरा एक लेक्चर उसी पर है कि संघ क्या है, संघ कैसे बनता है, संघ का निर्माण कैसे होता है। तो नए राज्य को भारत के संघ में जो है उसको शामिल करने की बात आती है, नए राज्य को भारत के संघ में शामिल करें। दूसरा, नए राज्यों के गठन करें, यानी कि ये जो पहला वाला है नए राज्य को भारत के संघ में शामिल करे का मतलब ये थोड़ा व्यापक अर्थ लिया हुआ। क्यों? क्योंकि जो राज्य भारतीय संघ के हिस्से नहीं हैं उनके प्रवेश और गठन से संबंधित है, यानी कि कोई विदेशी स्टेट हो गया, भारत की सीमा से लगा हुआ कोई अन्य फॉरेन स्टेट हो गया, अगर वो भारत की सीमा में जो है शामिल हो रहा है तो उसकी बात की जा रही है। और दूसरा जो है नए राज्यों के गठन से संबंधित की जा रही है कि जो राज्य जो है अस्तित्व में ही नहीं है, यानी कि अभी वो बने नहीं हैं, अन्य राज्यों को लेकर के जो है उसको उसके गठन की बात की जा रही है, तो उसके बत, वो, उसकी बात की जाती है। उसमें जो है कई सारे क्षेत्रफल को, कई सारे इकाई को मिला करके एक राज्य बनाने की बात की जाती है, तो वो उसकी बात की जाती है। यानी कि कुल मिलाकर के आप यहाँ पर दो जो जो पावर देख रहे हो, एक है नए राज्यों को भारत के संघ में शामिल करना और दूसरा है नए राज्यों के गठन करने की शक्ति। ये जो नए राज्य को भारत में शामिल करना है, ये जैसे कि मैं, मैंने बताया कि ये पहले से जो है ये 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 उन वो शक्ति है, वो राज्य को प्रवेश को लेकर के बात करती है जो पहले से अस्तित्व में है। यानी कि पहले से अस्तित्व का मतलब ये है कि उनका प्रेजेंट है लेकिन वो भारतीय संघ में शामिल नहीं है।
और या तो वो भारतीय संघ में शामिल होना चाहते हैं या तो भारत उनको संघ में अपने स्टेट में अपने संघ में शामिल करना चाहता है, हालांकि उनकी प्रेजेंटेशन है। तो ये आर्टिकल यहाँ ये कहता है। और दूसरी जो शक्ति है वो ये कहती है कि वो संघ के हिस्से नहीं हैं, भारत उनका गठन करेगा और गठन करके प्रवेश करेगा। तो ये जो है दूसरा ये कहता है। कुल मिलाकर के जो Article 2 है आ, सीधा सीधा वो डिस्क्राइब कर रहा है कि वे राज्य जो भारतीय संघ के हिस्से नहीं हैं उनके जो है प्रवेश और गठन से संबंधित है। यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि भारत की सीमा से बाहर जो स्टेट हैं, भारत की सीमा से बाहर जो राज्य हैं, कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनका गठन है, वो राज्य के रूप में हैं, केवल उनको प्रवेश करना है, वो जो है पेपर रिक्वायरमेंट के हिसाब से उनको प्रवेश दे देना है। कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर भारत ने कब्जा किया हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय सरकार से मान्यता मिल गई है या किसी संधि के तहत भारत सरकार को कोई ज़मीन मिल गई है, तो उसके गठन से लेकर के है। तो ये जो है पूरा का पूरा एक ऐसा एक ऐसी बात कहता है कि जैसे जो स्टेट इंडियन Fedrartion में नहीं है, इंडियन फेडरल में नहीं है, भारतीय संघ में नहीं है, तो ये उसके गठन की बात करता है। और उसी के नीचे जो Article 3 है वो क्या कहता है कि Article 3 कहता है कि जो भारत संघ के अंदर स्टेट हैं, यानी कि भारत संघ के अंदर मान लीजिए कि वर्तमान में जैसे कि आप जानते हो कि 29 स्टेट हैं। जम्मू कश्मीर केंद्रीय राज्य है और केंद्रीय राज्य होने से पहले भारत में कुल कितने स्टेट थे? 28 स्टेट थे। अब ये 28 स्टेट जब अनुच्छेद 3 के अनुसार भारत सरकार को अगर किसी नए राज्य का निर्माण करना होगा तो ये वर्तमान राज्य की जो सीमा है उसमें पुनर्सीमन की व्यवस्था करेंगे। कहने का सेंस ये है फ्रेंड्स कि ये चाहे उस राज्य की सीमा को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, उनकी सीमाओं में परिवर्तन कर सकते हैं, उनके उनके जो है नामों में परिवर्तन कर सकेंगे। तो जो अनुच्छेद 3 है वो भारतीय संघ के अंदर स्टेट से रिलेटेड है। जैसे अब यह जो है कैसे नए राज्यों का गठन करेगा, कैसे जो है नए स्टेट को लेगा, आइए उस पर देखते हैं। जैसे अनुच्छेद जो तीन है वो सीधा सीधा अधिकृत क्या करता है, अगर कोई स्टेट है, ठीक है, कोई राज्य है और कोई राज्य से मान लीजिए इतना पार्ट कट गया तो ये राज्य इतना बचा। जैसे मान लीजिए ये कोई स्टेट है, अब इस स्टेट का इतना भाग हमने काट दिया या भारत सरकार ने काट दिया, अलग कर दिया। अब इसी के बगल ये स्टेट है, अब इस स्टेट को जो है इसमें मिला दिया। अब इस स्टेट को इसमें मिला करके क्या बना दिया, एक स्टेट बना दिया। तो ये क्या हो गया, एक अलग स्टेट हो गया। अब अगर कोई ये इसका एक भाग है और कोई इसका एक इतना भाग इधर है, इसको काट करके बना दिया, तो यानी कि कहने का मतलब फ्रेंड्स ये है कि जैसे दो स्टेट है उसके कुछ भाग को काट करके एक स्टेट बना देना, एक ही स्टेट को दो पार्ट में डिवाइड कर देना अगर स्टेट लंबा है, एक ही स्टेट के क्षेत्र को घटा सकती है, बढ़ा सकती है, दो, दो से दो या दो से अधिक राज्यों को मिला सकती है, उनके किसी भी पार्ट को अलग काट करके कई सारे स्टेट के अलग पार्ट को काट करके एक नया स्टेट बना सकती है। यानी कि किसी भी विधि से राज्य के गठन के संबंध में जितनी भी विधियां होती हैं उन किसी भी विधियों का प्रयोग करके भारत सरकार एक नया स्टेट का गठन कर सकती है। तो ये जो है नए गठन से संबंधित बात थी कि जैसे यहाँ पर लिखा गया है किसी राज्य के क्षेत्र को बढ़ाए घटा बढ़ा सकती है, घटा सकती है, राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है या राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती है। तो ये आर्टिकल नंबर थर्ड में पूरी की पूरी जो बात थी वो निहित बात थी और इसमें दो कंडीशंस हैं। अब दो कंडीशंस क्या है, आइए हम लोग देखते हैं। दोनों को जो कंडीशंस हैं वो जैसे कहा गया है कि उसमें क्या प्रावधान हैं। परिवर्तन से संबंधित करना क्या होगा आपको कि एक अध्यादेश लाना होगा राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी से। पहले आप राष्ट्रपति की मंजूरी लीजिए, इसके बाद एक अध्यादेश लेकर के आइए। इसके बाद संसद में राज्य के गठन से संबंधित बिल पेश किया जाएगा। और दूसरा, संस्तुति से पूर्व जो है, संस्तुति से पूर्व राष्ट्रपति क्या करेगा, उस अध्यादेश को जो है संबंधित राज्य विधानमंडल का मत जानने के लिए भेजेगा। यानी कि इसमें जो बात कही गई है राज्य के गठन से लेकर के, उसमें सीधा सीधा कहा गया है कि अगर राज्य के गठन आपको करना है तो सबसे पहले कि राष्ट्रपति की राष्ट्रपति का अध्यादेश लीजिए, राष्ट्रपति के अध्यादेश से अध्यादेश लेने के बाद जो है वो आप जिस राज्य का गठन करना चाहते हो या जिस राज्य का पार्ट काटना चाहते हो, जिस राज्य के विषय में है, उससे संबंधित मत जानने के लिए वहाँ के राज्य विधानमंडल के पास आप अपना मसौदा जो अध्यादेश लिए हो राज्य के गठन से संबंधित, उसके पास भेजिए और उसका मत जानने के लिए भेजिए। यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट याद रखना है कि राष्ट्रपति बाध्य नहीं है राज्य सरकार की मत को मानने के लिए या राज्य विधानमंडल की मत को मानने के लिए, केवल और केवल उसका मत जानने के लिए भेजा जाता है और वो जो मत है एक निश्चित समय सीमा के भीतर आना चाहिए। और इसके बाद अगर निश्चित समय सीमा के भीतर आ गया तो ठीक, नहीं आ गया तो भी ठीक, केंद्र सरकार अपना काम कर देती है। तो इसके बाद जब वहाँ की मत आ जाती है तो उस अध्यादेश को जो है कहाँ पे भेजा जाएगा, जैसा कि मैंने बताया कि अध्यादेश जो है ये विधानमंडल के पास भेजा जाता है कि आपका क्या राय है। तब इसके बाद जो है जो बिल है वो पेश किया जाएगा। इसके बाद जो कानून बनने की प्रक्रिया होती है उस हिसाब से नए राज्यों का गठन हो जाता है। इसके अतिरिक्त जो है संसद को नए राज्यों के निर्माण करने की शक्ति में किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र या जैसा कि मैंने अभी आर्टिकल की एनालिसिस करते हुए बताया था कि जो संघ है वह किसी भी स्टेट को एक सेंट्रल पार्ट के साथ, यानी कि केंद्रीय राज्य और राज्य के साथ, राज्य राज्य के साथ, राज्य संघ के साथ, राज्य दो राज्यों को मिला करके एक राज्य, दो राज्यों के अलग अलग पार्ट को काट करके एक स्टेट, तीन राज्यों को मिला करके एक स्टेट, यानी कि मैंने जो बताया कि राज्य के गठन से संबंधित जितनी भी विधियां होती हैं उनमें से किसी भी विधियों का प्रयोग करके जो सरकार है वो ऐसा कर सकती है। और दूसरा अभी हमने बताया कि राष्ट्रपति या संसद राज्य विधानमंडल का मत, जैसे कि मैंने बताया कि मानने के लिए क्या है, बाध्य नहीं है, वो इसे स्वीकार कर सकता है, अस्वीकार कर सकता है, चाहे समय पर आया हो अथवा समय पर ना आया हो। संशोधन संबंधी जो अध्यादेश होता है, संसद में आने पर हर बार राज्य के विधानमंडल के लिए नया संदर्भ बनाना जरूरी नहीं होता है, यानी कि अगर राज्य के गठन से संबंधित है तो हर बार ऐसा करना आवश्यक नहीं होता है, जो नियम बन गया है उसको ही फॉलो करना होता है। संघ क्षेत्र के मामले में जो है संघ क्षेत्र यानी कि जो सेंट्रल स्टेट होते हैं उसके मामले में अगर केवल और केवल सेंट्रल के गठन की बात आती है, सेंट्रल स्टेट के गठन की बात आती है, उसके पार्ट को काट करके राज्य बनाने की बात आती है, तो उसमें राज्य सरकार की कुछ नहीं चलती, क्योंकि वहाँ पर सीधे सीधे संघ क्षेत्र का प्रशासन होता है, संघ का प्रशासन होता है, केंद्र सरकार का प्रशासन होता है। और इसलिए जो है संघ क्षेत्र के मामले में जो विधानमंडल बनाया जाता है, वो जो विधानमंडल होता है संघीय राज्य का, उसमें उनकी मत को जानना भी अनिवार्य नहीं होता, उसमें पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट का इंटरफेयर होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट जैसा चाहे वैसा कदम उठा सकती है। संसद जब उचित समय, जब उसको लगे कि अब समय आ गया है या ऐसा करना राष्ट्र के हित में ज़रूरी है, तो वो ऐसा कदम सीधा सीधा उठा सकती है। तो इस तरीके से संविधान जो है संसद को सीधा सीधा यह पावर देता है कि वह नए राज्य बना सकती है, उसमें परिवर्तन कर सकती है, उसका सीमा बदल सकती है, नाम बदल सकती है या कुछ भी कर सकती है, और उसमें राज्य सरकार की कोई भी अनुमति नहीं चाहिए। ये कॉन्सेप्ट आप लोग लर्न कर लीजिएगा कि बगैर राज्य सरकार की अनुमति से केंद्र सरकार ऐसा कर सकती है। यानी कि भारत की संसद जो है अपने अनुसार, अपने हिसाब से भारत का राजनीतिक मानचित्रण पुनर्निर्धारण कर सकती है। इस तरह संविधान क्या है, संविधान के द्वारा क्षेत्रीय एकता या राज्य के अस्तित्व की गारंटी नहीं दी गई है, ठीक है। तो इसी तरह से भारत को कहा गया है, भारत के विषय में जैसा कहा गया है कि विभक्त राज्यों का अविभाज्य संघ है। संघ सरकार जब चाहे तब राज्य को समाप्त कर सकती है, जबकि राज्य सरकार कभी भी संघ से न तो अलग हो सकता है, न ही उसे समाप्त कर सकता है। अब यहाँ पर आपको आर्टिकल फर्स्ट का जो मैंने बताया था संघ का निर्माण, वो इसका प्रयोग आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यानी कि स्टेट के संबंध में सेंट्रल गवर्नमेंट को पूरा का पूरा पावर है कि वो कुछ भी करे, कुछ भी कर सकती है, कुछ भी कर सकती है, नाम बदल सकती है, सीमा घटा सकती है, सीमा बढ़ा सकती है, उसको किसी अन्य स्टेट में मिला सकती है, उसको उसका पूरा का पूरा अस्तित्व हटा करके केंद्र में बदल सकती है। जैसे जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में पहले राज्य एक अलग स्टेट था, आर्टिकल 370 स्पेशलिस्ट उसके लिए संदर्भ में था, उस पूरा को ख़त्म करके उसको केंद्र में बदल दिया, केंद्र स्टेट कर दिया। तो वहाँ पर भारतीय संसद को ये पूरा का पूरा पावर होता है, वह कुछ भी कर सकती है, उसमें किसी की भी जो है आवश्यकता नहीं होती है, वो कुछ भी करे। तो और दूसरी तरफ यही चीज़ें जब अमेरिका में करोगे तो ऐसा नहीं है। अमेरिका में क्या है कि क्षेत्रीय एकता अथवा राज्य का जो अस्तित्व होता है उसको संविधान के द्वारा गारंटी दी गई है। क्यों दी गई है? क्योंकि वहाँ पर जो संघ का निर्माण है वो संघ का निर्माण राज्यों ने मिलकर के किया है, जबकि भारत में संघ राज्यों का निर्माण संघ ने किया है। तो इस तरीके से जो अमेरिकी सरकार है, अमेरिका की जो संघ है, जो बिडेन प्रशासन है, जो अमेरिका की संघीय जो सरकार है, वर्तमान की मैंने बात की, लेकिन अमेरिकी की जो संघीय सरकार है वह नए राज्यों का निर्माण या उनकी सीमाओं में परिवर्तन बगैर संबंधित राज्यों की अनुमति के नहीं कर सकती। इसीलिए अमेरिका को अविभाज्य राज्यों का अविभाज्य संघ कहा गया है। तो फ्रेंड्स ये जो था Article 2, 3 का पूरा का पूरा विधिवत एनालिसिस था। अब हम लोग Article 4 पे चलते हैं। Article 4 क्या है उसके संबंध में बात करते हैं कि आर्टिकल <clears throat> जो है जैसा कि मैंने अभी अभी बताया, ये मैंने छोटा छोटा काटा है ताकि पूरा देख करके आपको आ, समझ में आ जाए। अब जो है Article 4 क्या कह रहा है ये भी हमने अभी आपको समझाया। अविभाज्य राज्यों का विभाज्य संघ कैसा है कैसा नहीं है। Article 4 में पूरी की पूरी बात क्या लिखी गई है ये देखिए। Article 4, Article 4 स्वयं में घोषणा करता है कि नए राज्यों का जो प्रवेश या गठन है, इतना आप याद रखिए कि नए राज्यों के प्रवेश या गठन से संबंधित भारत में दो आर्टिकल हैं, एक आर्टिकल नहीं है, दो आर्टिकल हैं। कौन कौन से? Article 2 और Article 3। Article 2 विदेशी राज्यों के गठन से संबंधित है, यानी कि भारत की सीमा क्षेत्र से बाहर जो राज्य भारत एबडक्ट करे, अधिग्रहण करे, उसके संगठन से संबंधित है। और तीसरा, भारत के संघ में ही किसी अन्य नए राज्य का निर्माण या गठन करना हो तो उससे संबंधित है। जो Article 3 है भारत की सीमा के अंदर राज्यों के निर्माण की बात करता है, और भारत दो जो Article 2 है वो भारत की सीमा से बाहर अगर कोई क्षेत्र भारत अधिग्रहण करता है तो उसके गठन को लेकर के भारतीय संघ में मिलाने की बात करता है। अब इसको भारत भारतीय संसद के द्वारा ये जो वर्क किया जा रहा है, यानी कि भारत संसद इस वर्क को संविधान जो अनुच्छेद 4 है वह स्वयं में घोषणा करता है कि नए राज्यों का प्रवेश या गठन अनुच्छेद 2 के अंतर्गत, नए राज्यों के निर्माण, सीमाओं, क्षेत्रों और नामों में परिवर्तन अनुच्छेद 3 के अंतर्गत। ये दोनों आर्टिकल का प्रयोग जब किया जाएगा तो उसको संविधान के अनुच्छेद 368 के तहत संशोधन नहीं माना जाएगा। यानी कि उसमें जो है आप कोई भी बात विवाद या चर्चा या कुछ वैसा जो संशोधन है कि कैसे एक होता है कि अगर कोई कानून बनाना होता है तो सबसे पहले आप अगर उसके पूर्व में कोई विधेय कोई विधेयक है, कोई बिल है, कोई कानून है तो उसमें आपको संशोधन करना पड़ता है, आर्टिकल में खंड या उपखंड जोड़ना पड़ता है। लेकिन Article 2 और 3 का जब भी प्रयोग होता है या जब भी प्रयोग होगा तो इसमें बगैर किसी संशोधन के प्रयोग किया जा सकता है। यहाँ पर पूरी की पूरी जो इंडियन पार्लियामेंट है उसकी यूनिटी है। इंडियन पार्लियामेंट यहाँ पर संप्रभु है। इंडियन पार्लियामेंट यहाँ पर सोवरेनाइजिटी रखती है। यहाँ पर स्टेट को कोई भी पावर नहीं प्रदान किया गया है। स्टेट Article 2 और Article 3 के संबंध में शून्य है, नगण्य है। वो यहाँ पर उसका कोई भी मंतव्य, वक्तव्य, विरोध, सामर्थ्य कुछ भी नहीं काम करता। और इसीलिए भारत एक जो अविभाजित राज, विभाजित राज्यों का अविभाज्य संघ है। यही कारण है क्योंकि Article 2 और 3 के मामले में संविधान में राज्य को कोई भी पावर नहीं प्रदान किया गया है। Article 2 और 3 के मामले में संसद पूरी तरफ से अपनी एक तरफा शक्ति का प्रयोग करता है और संसद ही सर्वे सर्वा है। तो ये जो है किसी भी तरीके से यहाँ पर इस तरीके का जो कानून है एक सामान्य बहुमत और साधारण विधायी प्रक्रिया के जरिए पारित किया जाता है। जैसा कि जब कानून लाया जाता है तो सामान्य बहुमत के जरिए ही आप इसको लेकर के साधारण विधायी प्रक्रिया जो होती है उसके तहत लेकर के आप इस कानून को लाते हुए नाम में जो है परिवर्तन कर सकते हो, नाम में आ, कर सकते हो। अभी हमने यही बताया आपको आर्टिकल छः, Article 4 में। ये देखिए जो मैंने अभी एनालिसिस किया कि 368 के तहत संशोधन में नहीं माने जाएगा और इस तरीके का जो कानून होता है उसको लाने के लिए आप सामान्य बहुमत और साधारण विधायी प्रक्रिया का प्रयोग करते हुए लेकर के आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा आर्टिकल जो है आ, था Article 1 टू 4 कैसे था कैसे नहीं था उसके विषय में हमने आपको बताया। और अब आगे चूंकि लेक्चर लंबा ना होने पाए, अब आगे जो है अभी हमने बताया कि जैसे Article 3 को लेकर के बहुत सारे क्वेश्चंस उठते हैं, उसके क्वेश्चंस क्या हैं वो हम आपको कल के लेक्चर्स में पढ़ाएंगे। आज इतना ही। कल के लेक्चर्स में सीधा सीधा ये प्रश्न है कि क्या संसद को अधिकार होता है कि वो किसी राज्य क्षेत्र को समाप्त करके अन्य देश को दे दे या अन्य देश के क्षेत्र को मिला दे भारत में। तो इस तरीके का जो क्वेश्चन है उसको हम कल देखेंगे। कल के लेक्चर्स में ये आगे का पार्ट हम पूरा का पूरा कवर करेंगे। तब तक के लिए ए लॉट ऑफ thanks. मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर पर इस प्रश्न के साथ। आप लोगों को समझ में आया होगा I hope, तो लाइक कीजिएगा, नहीं समझ में आया होगा तो कहाँ नहीं समझ में आया है कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछिएगा, और जितना हो सके उतना लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ए लॉट ऑफ thanks. जय हिंद, जय भारत।